तो हर आदमी के लिए OXYGEN ज़रूरी नहीं है। इस बीमारी में एक नया कंसेप्ट खुला है जिसे कहते हैं हैप्पी हाइपोक्सिया, मतलब OXYGEN कम होने पे भी आदमी सुकून में और खुश रहता है। आपने कोरोना का मरीज देखा होगा, हार्ट अटैक का मरीज तड़पता है और बीमारियों का मरीज तड़पता है। कोरोना का मरीज आराम से लेटा रहता है, तड़पता नहीं है। वैक्सीन के बाद आपको कोरोना आएगा या नहीं आएगा ये सवाल नहीं है। कोरोना तो आएगा, सब लोगों को आएगा।
सर आपका फिर एक बार स्वागत है। सर इस वक्त एक ही सवाल, क्या कोरोना जो पहले आया था जब उतना हलचल नहीं मचाया था, जिस अब इस वक्त जो इतना हलचल मचा रहा है, कई चीज़ें उसके लिए दवाएं निकल चुकी है, लेकिन आज उससे ज़्यादा लोग लोग केसेस बढ़कर आ रहे हैं, तो इसकी क्या वजह हो सकती है?
सबसे पहले तो ये जो डर हम लोगों ने कोरोना का बनाया है कि सेकेंड वेव आ गई और अब क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा।
तो लोगों को मालूम नहीं है कि वैक्सीन किस तरह से लेना है, क्योंकि कुछ लोग हैं जो सही इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं।
एक बड़ी गलतफहमी फैल गई है लोगों की कि OXYGEN जान बचाती है और हम लोग OXYGEN को ऐसे ढूंढ रहे हैं और इकट्ठा कर रहे हैं और स्टोर कर रहे हैं और हॉस्पिटल्स में ऐसे यूज़ कर रहे हैं कि जैसे OXYGEN के बगैर दुनिया चलती ही नहीं है। लोगों ने भ्रम फैलाए कि इस वैक्सीन के ऊपर ट्रायल्स ज़्यादा नहीं हुए। झूठ है, क्योंकि आप देखिए वैक्सीन को डेवलप करने में लगभग लगभग 10 साल लगते हैं।
तो अभी अफवाहें फैल रही है कि ये mask में कुछ छोटे-छोटे सिम्टम्स यानी कुछ कीड़े निकल रहे हैं, उसको इसको क्या लगाना है या नहीं लगाना है?
मैंने इनके सामने mask इसलिए नहीं लगाया कि ये मेरे से एक हाथ के डिस्टेंस पे बैठे हैं। जो आदमी मेरे से एक हाथ के डिस्टेंस पे बैठा है वो मुझे रेस्पिरेटरी सेक्रीशन से वायरस नहीं दे सकता।
जैसा कि वैक्सीन अभी निकल चुकी है, ये जैसे ये वैक्सीन है, तो ये वैक्सीन ब्लैक क्यों हो रही है, ब्लैक में क्यों मिल रही है मार्केट में सर?
एक इंजेक्शन वायल का तीन हज़ार रुपये रेट है, जो कि बहुत इधर उधर से शॉर्टेज आ गई है आजकल और लोग पूछ रहे हैं कि ये दवा कहाँ मिलेगी। गवर्नमेंट ने इस दवाई को सिर्फ हॉस्पिटल यूज़ के लिए रखा है। तो क्या ये दवाई जान बचा लेती है कोरोना से? नहीं।
आदाब, नमस्ते, मैं Zafar Khan Z now TV में आपका इस्तकबाल स्वागत करता हूँ। आप जानते हैं कि इस वक्त एक बीमारी है जो सारी दुनिया को परेशान कर बैठी है, वो है कोरोना वायरस। कोरोना वायरस जो शुरुआत में इतनी गड़बड़ नहीं मचाया जितना अब वो हलचल मचा रहा है, जिसकी वजह से कई जानें जा चुकी हैं और अब कई लोग इससे बहुत परेशान हैं। ऐसे में कई लोग आगे बढ़कर आए और सबसे पहले तो डॉक्टर्स, डॉक्टरों ने बहुत बहुत अपनी जीव और जान लगा दी और आज भी वो लड़ रहे हैं। ये जंग अगर हाथों से लड़ने की होती तो हर कोई लड़ लेता, लेकिन ये आपके सांसों से लड़ने की जंग है ये, और सांसें तो हर किसी की एक वक्त ही के साथ दे सकती है। बीमारी के आगे ये हाथ अपने गिरा देती है, लेकिन इसमें डॉक्टर्स बहुत बड़े मायने रखते हैं।
एक तरफ पुलिस वाले भी हैं, फिर हुकूमतें भी हैं, फिर आम आदमी भी है, सब लोग अपने अपने तरह से काम कर रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ा रोल है उसमें डॉक्टर्स का। जी हाँ, ये इसके साथ कई सवाल हैं, बहुत से सवालात हैं, लेकिन यहाँ पर हम कुछ सवाल आपके सामने रखेंगे, हम जानेंगे। आज फिर एक बार मैं मौजूद हूँ sunshine hospital के एमडी dr sanjeev kumar साहब। ये बहुत अच्छे दिल के, बहुत अच्छे डॉक्टर हैं। तो आप दिल का इलाज भी करते हैं और दिल से काम भी करते हैं। जी हाँ, जो लोग इस वक्त इस महामारी से परेशान हैं, उन लोगों को इन्होंने शुरू से ही, इस बीमारी की शुरुआत से ही लोगों को प्रिकॉशंस देना, किस तरह से इससे लड़ सकते हैं, इन्होंने शुरू से ही बताया है। और आज भी वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि घर बैठे, कि आप दवाखाने को नहीं आने से ज़्यादा आप घर बैठे आप अपने आप को कितना अच्छा सिक्योर कर सकते हैं, कितना सेव कर सकते हैं। जी हाँ, फिर एक बार मैं उनसे पहले जो इंटरव्यू हुई थी हमसे, सबसे पहले हमने ही लिया था, फिर आज एक बार उनके पास आया हूँ। तो इंशाल्लाह हम जानेंगे जिस तरह से लोगों को फ़ायदा पहुँचा है, क्या इस बार उस तरह से फिर तरह जो इलाजात होते हैं, अब जो बहुत से सवालात हैं हम उनसे जानेंगे। सर, आपका फिर एक बार स्वागत है और बहुत खुशी हो रही है। कई लोगों ने आपके साथ आपके जो आपने जो बताया था प्रिकॉशंस वगैरह, जो भी जो तरीक़े थे, बहुत लोगों को इससे फ़ायदा हुआ है और बहुत लोगों ने दुआएं दी है। और हम भी आपके साथ फिर एक बार खुशी हो रही है हमको कि हम आपसे बात फिर मुलाकात कर रहे हैं। सर, इस वक्त एक ही सवाल जो, जो सबसे पहले लोग जानना चाहते हैं, क्या कोरोना जो पहले आया था जब उतना हलचल नहीं मचाया था, जिस अब इस वक्त जो इतना हलचल मचा रहा है उससे ज़्यादा आप यहाँ पे परेशान हो रहे हैं। तब तो कोई हमको हल नहीं था, कोई तरीक़ा नहीं मालूम था कि किस तरह से उसको भगा दे, लेकिन आज वैक्सीन है, कई चीज़ें उसके लिए दवाएं निकल चुकी है, लेकिन आज उससे ज़्यादा लोग लोग केसेस बढ़कर आ रहे हैं, तो इसकी क्या वजह हो सकती है सर, कुछ बताएंगे?
सबसे पहले तो ये जो डर हम लोगों ने कोरोना का बनाया है और सब लोग जो सहमे हुए बैठे हैं, जो सेकेंड वेव के नाम पे ये डर रहे हैं कि सेकेंड वेव आ गई और अब क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा। जैसे फर्स्ट वेव चली गई वैसे ही सेकेंड वेव चली जाएगी। ये हो क्यों रहा है? ये नॉर्मल हर सौ साल के बाद एक वायरस ऐसी महामारी हमेशा करता है। सौ साल पहले बिल्कुल सेम ऐसा वायरस आया था जिसे कहा था स्पेनिश फ्लू, और उसने भी कई सौ लोग, कई हज़ार लोग मार दिए थे अपनी सेकंड वेव में। ये बात कई सौ साल, कई सदियों से हमारी किताबों में लिखी है, हमें मालूम है सेकंड वेव आती है। इसके बारे में आगाह भी कराया गया और सरकारों ने बहुत इंतजाम भी किए, पर तभी भी ये बहुत नाकाफ़ी थे क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत बड़ी है और मेडिकल सर्विसेज के ऊपर जो हमारी आ, सरकारें या हमारे लोग खर्च करते हैं वो बहुत कम है, एक परसेंट भी नहीं है। इसलिए आज ये सबसे पहली चीज़ है कि क्या हम मेडिकल सर्विसेज के ऊपर और इन्वेस्ट करें और उनको और ताकतवर बनाएं और कंट्रोल्ड बनाएं, जिससे कि लोग ऐसी महामारी में आके ना लुटें।
तो ये सेकेंड वेव इतने सारे लोग इन्फेक्ट हुए क्यों? देखिए, जब भी एक परत सिर्फ बाहर की लेयर को इन्फेक्ट किया था, कुछ लोगों को इन्फेक्ट किया था, इमीडिएटली लॉकडाउन, सीलिंग और इस सब से हमने पहली वेव को रोक लिया, जिसमें सरकारों ने, जिसमें पुलिस वालों ने, जिसमें लोगों ने बहुत कंट्रोल करके किसी तरीके उस वेव को बचा लिया। अब कोरोना आपके घर में आके बैठ गया है। अब सरकार लॉकडाउन करे भी तो कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि घर में एक मेंबर पॉजिटिव है। अगर मैं बाहर रोड बंद भी कर दूं तो वो मरीज तो फिर भी आपके घर के अंदर है। अगर कोरोना आज आपके घर में आ गया है तो आपको ये पता करना है कि उसके साथ लड़ना कैसे है। जैसे पहले राजा की बाहर की दीवार को तोड़ करके जब दुश्मन अंदर घुस आता था तो वो स्ट्रैटेजी डिफरेंट होती थी लड़ाई की। इस वक्त आपको कोरोना से किस चीज़ से डरना है, कब नहीं डरना है, ये सब सीखना है।
सर, तब तो वैक्सीन थी, अब जब वैक्सीन आ गई है तो लोग डर रहे हैं कि वैक्सीन लेंगे तो शायद हो सकता है, क्योंकि शुरुआत में जब इसकी वैक्सीन के कुछ ऐसे केसेस सामने आए कि लोग जो ना, कई लोग मर चुके हैं, तो अब लोग लेने के लिए कुछ लोग आगे बढ़ कर आ रहे हैं। तो लोगों को मालूम नहीं है कि वैक्सीन किस तरह से लेना है, क्योंकि कुछ लोग हैं जो सही इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहे हैं कि भाई आप जाओ बस वैक्सीन ले लो, आधार कार्ड बता दो, ले लो करो, वो तो सही है, लेकिन उसके कितने सेशंस है, कितनी बार उसको क्या लेना है, क्या एक ही बार लेना है टीके की तरह, या फिर उसको फिर छः महीने या तीन महीने में कुछ इस तरह से लेना है?
इस सवाल के ऊपर मैं आप लोगों से एक सवाल पूछने की हिमाकत करता हूँ। जब छोटे बच्चों को आप वैक्सीन दिलाने डॉक्टर के पास ले जाते हो और डॉक्टर कहता है छः हफ्ते के बाद आ जाना दोबारा वैक्सीन लेने, आप सिर्फ बच्चे को उसके पास ले जाते हो, वो टीका लगा देता है, आप ज़्यादा डिटेल कुछ भी नहीं पूछते, कौन सी कंपनी की थी, कितने रुपए की थी, इंडियन थी कि अमेरिकन थी, इसका सक्सेस रेट है क्या, इसके ट्रायल्स हुए थे। ये सवाल इस वैक्सीन के साथ क्यों? लोगों ने भ्रम फैलाए कि इस वैक्सीन के ऊपर ट्रायल्स ज़्यादा नहीं हुए। झूठ है, क्योंकि आप देखिए वैक्सीन को डेवलप करने में लगभग लगभग दस साल लगते हैं। बट क्योंकि इतने सारे लोग अफेक्टेड थे, हमारे पास टेस्ट करने के लिए बहुत सारे लोग थे, इसलिए ये वैक्सीन को एक साल के अंदर ही दिन रात पूरे वर्ल्ड ने काम करके इसको बना लिया है। टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस हो गई है। इस एडवांस टेक्नोलॉजी में एक बहुत सेफ वैक्सीन का ज़रिया आ गया है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल से बताना चाहूँगा। अगर आप मान लीजिए ये जो बड़ा, इतना बड़ा ये है, ये वायरस है, अगर ये लोगों को अफेक्ट करेगा तो सौ में एक आदमी को मार देगा, ये कोरोना वायरस है। वैक्सीन क्या है, अगर मैं इसी को मार मार के कमज़ोर करके इतना छोटा बना दूं, अब ये मुझे पता है मेरे को कुछ नहीं कर सकता, पर जब मैं इसको अपनी बॉडी में इंजेक्ट करता हूँ तो बॉडी ये मानती है कि ये जो ये जो चीज़ आई है ये बिल्कुल कोरोना वायरस के जैसी है। क्योंकि ये कोरोना वायरस के जैसी है, बॉडी इससे लड़ाई करती है और लड़ाई करके इससे जीत जाती है। अब वो याददाश्त रखती है कि कोरोना से लड़ना कैसे है। वैक्सीन के आपको रिजल्ट्स बताता हूँ। वैक्सीनेटेड इंडिविजुअल्स को जब कोरोना दिया गया तो 100 में 80 लोगों को कोरोना ने कोई भी सिम्टम नहीं दिया। मतलब कि अगर आप वैक्सीन करवा लेंगे तो 10 में 8 लोगों को सिम्टम भी नहीं आएंगे। पर हाँ, 2 लोगों को जुकाम बुखार आएगा, कोरोना भी आएगा, पर वो 2 लोग में से एक आदमी भी नहीं मरेगा। वैक्सीन के बाद जो डेथ्स रिपोर्ट की गई थी वो वैक्सीन रिलेटेड डेथ नहीं थी, क्लॉट रिलेटेड डेथ थी। कोरोना हो गया था उन लोगों को रास्ते में जाने आने की वजह से, हार्ट अटैक हो गए थे, बुजुर्ग लोग थे। तो डर ये होता है कि हम किसको दें। मैं आपसे पूछता हूँ, सोसाइटी में सबसे ज़्यादा डर किसको है इस वक्त वैक्सीन के टाइम? तो सरकार ने 3 कैटेगरीज बनाई कि अगर कोरोना हुआ तो मेरे कौन से लोग हैं जो सबसे पहले मरेंगे। तो उन्होंने पाया मेरे फ्रंट लाइनर्स लोग सबसे पहले मरेंगे, हमारे पुलिस वाले, हमारे नर्सेस, हमारे डॉक्टर्स, हमारे हॉस्पिटल में काम करने वाले कर्मचारी सबसे पहले मर जाएंगे, इसलिए सबसे पहले वैक्सीन उनको दे दो। फिर उन्होंने बचाया कि कॉमन पॉपुलेशन में ज़्यादा डर किसको है, तो ज़्यादा डर है बुज़ुर्गों को, ज़्यादा डर है हार्ट अटैक वाले पेशेंट्स को, स्टंट बाईपास वाले पेशेंट्स को, स्ट्रोक पेशेंट्स को, डायबिटीज़ वाले पेशेंट्स को, बीपी वाले पेशेंट को। हमारे बुज़ुर्ग जो 70-80 साल वाले हैं, वो पेशेंट जो बिस्तर से बाहर नहीं निकल सकते, वो पेशेंट जो बहुत सारी दवाइयाँ खाते हैं, जिनकी इम्यूनिटी कम है, ये सारे पेशेंट्स को खतरा ज़्यादा है। इसलिए सरकार ने कहा कि हम 45 से 60 साल वाले लोग जिनकी इम्यूनिटी कम है या 60 साल से ऊपर वाले लोग चाहे कैसे भी हों, इनको इम्यूनाइज करके इनकी जान बचा लें। तो लोग डरते हैं कि हम बुजुर्गों को कैसे वैक्सीन दें। एक्चुअली सरकार बुजुर्गों को वैक्सीन देना चाहती है जिससे कि उनकी जान बच जाए। और अब 18 साल से ऊपर वाले सब लोगों को वैक्सीन के लिए अलाउ कर दिया गया। तो 18 साल से कम वालों को क्यों नहीं? एक कारण यह है कि बच्चों को कोरोना आना तो शुरू हो गया है पर बहुत ज़्यादा नहीं आया और किसी भी बच्चे की आज तक इस बीमारी से डेथ नहीं हुई। दूसरा, 18 साल से ऊपर वाले लोगों को अब कोरोना बढ़ने लगा है, इसलिए सरकार ने कहा है सबको चांस मिलना चाहिए और सरकार कोशिश कर रही है कि ये वैक्सीन्स अवेलेबल कराए। आप ये सवाल पूछना छोड़ दीजिए कि कौन सी अच्छी है। आपको जो भी अवेलेबल हो रही है वो सारी की सारी, चाहे इंडियन मेड है, चाहे रशियन मेड है, चाहे कोई भी मेड है, वैक्सीन काम एक ही तरीके से करती है, वो आपको पहली लड़ाई जिता देती है। अगर आप पहली लड़ाई जीत जाओगे तो आपकी बॉडी खुद जान जाएगी कि दूसरी लड़ाई कैसे जीतनी है।
क्या या हमको ये ना यहाँ पे नहीं मानना है कि हमको एक बार मतलब हम कोरोना से हम बच सकते हैं, बच गए हैं, हमको यह नहीं मानना है VACCINE लेने के बाद में, इसके बावजूद भी आ सकता है हमको कोरोना।
VACCINE के बाद आपको कोरोना आएगा या नहीं आएगा ये सवाल नहीं है। कोरोना तो आएगा, सब लोगों को आएगा, और जिनको नहीं आया वो कब तक छुपोगे? क्योंकि ये वायरस है और इतना मल्टीप्लाई होता है, इतना मल्टीप्लाई होता है कि वो कभी ना कभी तो किसी ना किसी को इन्फेक्ट करेगा। अमीर हो या गरीब, बड़ा हो या छोटा, औरत हो या मर्द, बच्चा हो या बड़ा, आएगा और सबको आएगा। तो फिर क्यों ना हम सब लोग एक साथ कोरोना ले लें। अगर इतने सारे लोग एक साथ बीमार हो जाएंगे तो लोगों की सेवा कैसे करेंगे हम, कैसे इतने सारे लोगों का इलाज करेंगे? आज जब कोरोना आपके घर में आके बैठा है और एक आदमी पॉजिटिव हुआ है, उसको अलग कमरे में ले जाओ, उसको खाना दो, उसको हिम्मत दो। क्योंकि जब वायरस से लड़ने की दवाई ना तो एंटीबायोटिक है, ना बुखार की गोली वायरस की इलाज है, ना विटामिन सी वायरस का इलाज है, ना विटामिन डी वायरस का इलाज है। तो फिर इलाज चल किस चीज़ का रहा है? इलाज वायरस का ना तो आज तक कभी धरती पे बना था, और जो अभी थोड़ी बहुत वायरस की जो दवाइयाँ या गोलियाँ बनी भी हैं वो भी इसके खिलाफ बहुत इफेक्टिव नहीं है। तो फिर हम लोग ज़िंदा कैसे हैं? तीन हज़ार वायरसेस हैं धरती पे। तीन सौ साल पुरानी स्टोरी है कि यहाँ पे वायरसेस धरती पे होते हैं। हमारी इम्यूनिटी हमारे को ज़िंदा रखती है और ये वायरस हमको कुछ नहीं कह पाते। ये वायरस आते क्यों हैं? या तो वायरस आते हैं जब हमारी इम्यूनिटी डाउन हो जाती है। लोग सोचते हैं कि विटामिन खा लें हमारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाएगी। विटामिन खाने वाले लोगों की इम्यूनिटी अच्छी नहीं होती। आपने देखा होगा हॉस्पिटल के लोग, शरीक लोग विटामिन खाते हैं, बुजुर्ग लोग विटामिन खाते हैं। आप एक आदमी ऐसा मुझे बता दो जिसकी इम्यूनिटी अच्छी हो और वो विटामिन खाता हो। जिसकी सबसे अच्छी इम्यूनिटी होती है वो घर का बना खाना खाता है। इसीलिए ये ये चीज़ तोड़ दो कि विटामिन खाने से आपको इम्यूनिटी आएगी। विटामिन खाने से इम्यूनिटी ना तो आती है ना कभी आई थी। तो फिर कोरोना का इलाज क्या है? कोरोना का इलाज बॉडी खुद कोरोना से लड़ लेती है। कोरोना की ज़िंदगी सिर्फ चौदह दिन है। आप लोगों की उम्र पचास साठ साल है। कोरोना डेफिनेटली चौदह दिन के बाद वो नेगेटिव हो जाएगा। उसे जो करना है चौदह दिन में करना है। और आपको उस चौदह दिन में क्या करना है? आपको उस चौदह दिन में जीना है। कैसे जिएंगे? खाना खाए बगैर तो नहीं जी सकते, इसलिए खाना तो खाना ही पड़ेगा। भूख नहीं लगेगी, उल्टी आएगी, दिल खराब होगा, मतली होगी, बुखार होगा, सिर दर्द होगा, मोशंस आएंगे। तो जब पहले मोशन आते थे तो क्या करते थे? पानी कम हो गया था, पानी पूरा कर लेते थे, शिकंजवी बना के पी लेते थे, लस्सी बना के पी लेते थे, मट्ठा बना के पी लेते थे, दही खा लेते थे, ठंडी चीज़ें खा लेते थे। उससे जुकाम होगा, उससे जुकाम नहीं होता। आपके शरीर में जिस चीज़ की कमी हो गई वो चीज़ पूरी करो, अपनी रज़ा अच्छी रखो, खाना खाते रहो, सो एक्सरसाइज के नाम पे छोटी मोटी ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते रहो, आठ घंटे सो।
अगर आप ये करते रहे तो आप इससे 90% कोरोना को हरा दोगे। क्या सारे लोग ये कर सकते हैं? नहीं। जिन लोगों को बहुत हाई ग्रेड फीवर आ रहा है, जिन लोगों को सांस फूल रही है, जिन लोगों की ऑक्सीजन कम हो रही है, वो लोग हॉस्पिटल में जाओ, रिपोर्ट करो। सब लोग अगर एक घर में पॉजिटिव आ गया और सबके टेस्ट कराने को बैठ गए तो 100 करोड़ टेस्ट हम कर भी देंगे, पर कब तक? क्योंकि अगर एक बार टेस्ट कराए नेगेटिव हो गया, 10 दिन के बाद फिर आपको बुखार आया तो फिर कराओगे। तो कितने बार तक आप ये टेस्ट कराना चाहते हो और कितने बार तक आप डरते रहना चाहते हो? मेरा कहना यह है कि RT-PCR या ये सब टेस्ट जो होते हैं ये डॉक्टर्स के लिए बने हैं। वो आइडेंटिफाई करना चाहते हैं कि हम इस मरीज को एडमिट करें, एडमिट करें तो कौन से वार्ड में करें, इसका इलाज किस तरीके से किया जाए, क्या ये सर्जरी अर्जेंट है, इसलिए टेस्ट करना ज़रूरी है। ये सारे सवालातों के जवाब देने के लिए डॉक्टर RT-PCR लिखते हैं। इसलिए नहीं लिखते कि आपके घर में एक पॉजिटिव हो तो अब आप सारी कम्युनिटी, सारी फैमिली, सारे पड़ोसी, सारी बिल्डिंग ही टेस्ट करा लो RT-PCR। अगर ऐसे करने लगे तो हम लोग गरीब हो जाएंगे, ये टेस्ट में इतने पैसे ख़राब हो जाएंगे, इतना रेवेन्यू ख़राब हो जाएगा कि हम ऑलरेडी पटरी से उतर चुके हैं, हमारी अर्थव्यवस्था बिल्कुल ख़राब हो जाएगी।
तो चलिए एक और सवाल डॉक्टर साहब, जैसा कि mask मैंने लगाया है तो अभी अफवाहें फैल रही है कि ये mask में कुछ छोटे छोटे सिम्टम्स यानी कुछ कीड़े निकल रहे हैं, तो क्या इसकी कोई क्वालिटी होती है या फिर जो बाज़ार में मिल रहा है वो यूज़ करें? क्योंकि ज़माने से डॉक्टर्स इसको यूज़ करते आ रहे हैं और आज भी हर जगह इसी को यूज़ कर रहे हैं। तो अब जब के आम आदमी के पास चले गया है तो उसको एक नया मतलब एक इशू निकाल रहे हैं कि भाई इसमें कीड़े कई लोग जला दे रहे हैं, तो क्या इसकी कोई क्वालिटीज़ होती है, क्या यह वही है जो डॉक्टर्स यूज़ करते हैं? तो इसको इसको क्या लगाना है या नहीं लगाना है?
देखिए, कोरोना फैलता कैसे है? कोरोना सिक्रीशन से फैलता है। मैंने इनके सामने mask इसलिए नहीं लगाया कि ये मेरे से एक हाथ के डिस्टेंस पे बैठे हैं। जो आदमी मेरे से एक हाथ के डिस्टेंस पे बैठा है वो मुझे रेस्पिरेटरी सिक्रीशन से वायरस नहीं दे सकता, इसलिए मैं सेफ हूँ। अगर आप एक पेशेंट के, अगर आप ये डिस्टेंस मेंटेन नहीं कर सकते, जैसे कि आप बाजार जाएं और आपके इस डिस्टेंस के अंदर कोई ना कोई आ रहा है, तब आप mask लगाओ। सवाल आता है कौन से वाला mask, कपड़े वाला या जो आजकल फैंसी कंपनियों के बन रहे हैं वो वाला, या जो दमछा हम लोग यूज़ कर लेते हैं वो वाला, या ये जो डिस्पोजेबल mask मार्केट में बिक रहे हैं 2 रुपये, 3 रुपये, 50 रुपये, 100 रुपये, कौन सा अच्छा है? हमें सिर्फ ये रेस्पिरेटरी सेक्रीशंस दूसरे आदमी तक नहीं जाने देनी। इसके लिए यहाँ तक भी कहा गया कि चाहे आप कपड़ा भी यूज़ करो तो वो सेफ है, पर अगर आप कोरोना पेशेंट की देखभाल कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपको कोरोना ना हो तो आपको सिवाय N95 mask के अलावा कोई और तरीका नहीं है।
अब बची बात कि इसमें कीड़े कहाँ से आ जाते हैं। इसमें कीड़े इसलिए आ जाते हैं कि हमारे रेस्पिरेटरी सिक्रीशंस के अंदर हर वक्त छोटे-छोटे बैक्टीरिया और वायरसेस रहते हैं। ये बैक्टीरिया और वायरसेस हमारे खाने में, हमारी पूरी आंत में रहते हैं, जो हमारे खाने को पचाते हैं, और ये हमारे दोस्त हैं जो हमारे साथ रहते हैं। ये बीमारी नहीं है, ये बैक्टीरिया और वायरसेस हमारी बॉडी के अपने हिस्से हैं। इनको अंग्रेजी में हम बोलते हैं कमेंसाल, मतलब ये हमारे साथ सिम्बायोसिस करके रहते हैं। ये कुछ हमारे खाने का खाना शेयर करते हैं, कुछ ये अपने सिक्रीशंस दे करके हमारे खाने को पचाने की हिम्मत करते हैं। ये सिर्फ इंसानों में नहीं, हर जानवर में होते हैं। पर हाँ, अगर आप माइक्रोस्कोप लगा के देखेंगे तो नॉर्मल कोई भी ऑर्गेनिक सब्सटेंस के ऊपर देखा जाए तो आपको कोई ना कोई छोटा-मोटा कीड़ा मिल जाएगा। तो क्या mask लगाना छोड़ दें या इनको यूज़ करना छोड़ दें? ऐसा नहीं है। अगर आप इन्फेक्टेड जोन में जा रहे हैं तो एन नाइन्टी फाइव mask का यूज़ करिए जहां कोरोना पेशेंट हो। अगर आप नॉर्मल किसी एरिया में जा रहे हैं तो कपड़े के mask का यूज़ किया जाए जो धोया जा सके। अगर कोई आपको माइक्रोस्कोप में mask दिखाता है तो आप अपने डॉक्टर से पूछिए, जब उसकी ट्रेनिंग हुई थी तो माइक्रोस्कोप के अंडर उनको सब चीज़ें दिखाई गई थी और उसमें बहुत सारे कीड़े हमने देखे भी थे और जानते भी हैं। ये जो, जो दिखाए जा रहे हैं कीड़े, जो डराया जा रहा है मास्कों में कीड़े निकलते हैं, ये mask के कीड़े नहीं है, ये हमारी बॉडी के अपने ऑर्गेनिजम्स हैं, इसलिए इससे डरना बंद करिए। इसीलिए mask लगाना है, mask ज़रूरी है, क्योंकि ये महामारी जब तक ही फैलती रहेगी जब तक हम mask लगाना छोड़ेंगे नहीं। पर जैसे अगर मैं बैठा हूँ और मेरे एक मीटर के डिस्टेंस के अंदर कोई नहीं आ रहा है तो आप भले मत लगाइए, तब आप ज़रूरत नहीं है। घर में आएंगे तो घर के अंदर अगर कोई इन्फेक्टेड नहीं है तो आपको mask लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सो रहे हैं और आप एक दूसरे से एक मीटर की डिस्टेंस पे हैं तो आपको mask की ज़रूरत नहीं है। एक साल से छोटे बच्चे जिनको पता नहीं चलता ऑक्सीजन के बारे में, उनको mask नहीं लगाना है।
यहाँ पे mask कितनी देर लगाना है? कुछ लोग 24 घंटे यानी बस लगातार लगाते ही चले जा रहे हैं, कुछ लोगों के बस लगाते हुए फेंक देते हैं। तो एक mask एक दिन यूज़ करें या फिर एक टाइम यूज़ करें या फिर क्या है इसका, कैसा करें?
नॉर्मली जो एन नाइन्टी फाइव mask है वो टाइम डिपेंडेंट होता है। जब इसके पोर्स बंद हो जाते हैं तो इसमें ब्रीदिंग हैवी आने लगती है, आपको खुद महसूस होने लगेगा कि अब mask लगाता हूँ तो मेरी सांस फूलती है, इसलिए आप mask उसको चेंज कर लीजिए। मोस्टली हम लोग use and throw mask use करते हैं, अगर एक बार ला के लगा लिया तो उसके बाद उसको दोबारा नहीं लगाते। डॉक्टर्स भी यही प्रोटोकॉल फॉलो करते हैं, mask एक ही बार सिंगल यूज़ के लिए होता है, एक एक महीने के लिए नहीं यूज़ कर सकते और उनको धोया भी नहीं जा सकता। कपड़े का अगर mask यूज़ करते हैं तो आप कितनी बार भी उसको धो सकते हैं।
सर एक और सवाल, जैसा कि वैक्सीन अभी निकल चुकी है, ये जैसे ये वैक्सीन है ब्लैक में क्यों मिल रही है मार्केट में सर?
एक दवाई जिसको बहुत प्रमोट किया गया था, इसका नाम था रेमडेसिविर। ये रेमडेसिविर के बड़े सारे फ़ोन एक दूसरे से लोग कर रहे हैं, व्हाट्सएप कर रहे हैं, साहब ये है क्या?
ये रेमडेसिविर अमेरिकन्स ने दवाई बनाई थी जो वायरस के अगेंस्ट काम करती थी, जो कि कोरोना वायरस नहीं था, जो सार्स वायरस था, दो साल पहले आया था। उस टाइम में ये दवाई उस वायरस के अगेंस्ट इफेक्टिव थी। इस वायरस, इसकी दवाई को जब ये कंपनी वालों ने टेस्ट किया अमेरिका में, तो उन्होंने रिजल्ट दिखाया कि ये दवाई अच्छी है, वायरस के अगेंस्ट काम करती है। क्योंकि बहुत महामारी फैल रही थी, इसलिए एफडीए ने इसे फटाफट अप्रूव कर दिया। बाद में अमेरिका ने यही दवाई पूरे वर्ल्ड में बेची और करोड़ों रुपए कमाए। ये वायर, ये जब दवाई की डिटेल्स देखी जाए, अगर आप भी खुद जाएं, रेमडेसिविर इस दवाई का नाम है, जो चार या पांच कंपनियां बनाती हैं, जिसका अराउंड एक इंजेक्शन वायल का तीन हज़ार रुपये रेट है, जो कि बहुत इधर उधर से शॉर्टेज आ गई है आजकल और लोग पूछ रहे हैं कि ये कहाँ मिलेगी। गवर्नमेंट ने इस दवाई को सिर्फ हॉस्पिटल यूज़ के लिए रखा है। तो क्या ये दवाई जान बचा लेती है कोरोना से? नहीं। आज तक किसी भी रिसर्च, चाहे वो कंपनी वालों ने करी थी, चाहे वो डब्ल्यू एच ओ ने करी थी, चाहे वो अमेरिका की इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशंस ने करी थी, सॉलिडारिटी ट्रायल ने ये बताया था कि ये दवाई जान नहीं बचाती। तो फिर डॉक्टर देते क्यों हैं? इसलिए कि इस रिजल्ट्स रिजल्ट्स में ये आया था कि जिस आदमी को सात दिन में अच्छा होना है कोरोना से इलाज के बाद, वो पाँच दिन में अच्छा हो जा रहा था, दो दिन कम में अच्छा हो जा रहा था। इसलिए दवाई थोड़ा सा बेनिफिट दे रही थी। पर जैसे आजकल कागज़ पे लिख के मरीज के तीमारदारों को बोल दिया जाता है कि आप ये दवाई ले आइए, नहीं तो आपका मरीज मर जाएगा, और कहीं से भी जाके खरीद के लाइए, और वो मारे मारे दुकानों पर फिर रहे हैं और इन गोलियों दवाइयों को, इंजेक्शनों को ब्लैक कर रहे हैं और रो रहे हैं। ये दवाई जान नहीं बचाती। ये दवाई सिर्फ इलनेस को थोड़ा कम कर देती है और ये दवाई दी भी तब जाती है जब मरीज बिल्कुल स्टेबल हो और पहले सात दिन के हाई ग्रेड फीवर आने के वक्त ये काम कर सकती है। पर क्या ये वायरस का अकेला इलाज है? क्या ये रामबाण दवाई है? नहीं है। इसीलिए इस दवाई के पीछे भागना, इसके इसके बारे में पूछना मना कर दीजिए, क्योंकि ये सिर्फ हॉस्पिटल सप्लाई में आती है। अगर आपका डॉक्टर आपको लिख के भी देता है कि आप ये जाके मार्केट से ले आइए, तो आप उनको बताइए कि सिर्फ हॉस्पिटल सप्लाई में आती है और ये मार्केट में जब नहीं मिलती तो मैं किसके पास जाके ये दवाई मांगूं।
तो क्या ऑक्सीजन अगर नहीं मिलती है तो आदमी की तो जान चली जाएगी, तो इसके लिए क्या कुछ इलाज है कि ऑक्सीजन नहीं मिले तो आदमी घर बैठे या फिर आप अगर हॉस्पिटल में ही तो वो क्या करे जब तक?
एक बड़ी गलतफहमी फैल गई है लोगों की कि ऑक्सीजन जान बचाती है, और हम लोग ऑक्सीजन को ऐसे ढूंढ रहे हैं और इकट्ठा कर रहे हैं और स्टोर कर रहे हैं और हॉस्पिटल्स में ऐसे यूज़ कर रहे हैं कि जैसे ऑक्सीजन के बगैर दुनिया चलती ही नहीं है।
आप ये मानिए कि ये एयर में 30 परसेंट ऑक्सीजन है और मैं 100 परसेंट ऑक्सीजन बना रहा हूँ। इसलिए मतलब हमारी बॉडी किसी भी ऑक्सीजन को तीन गुना मल्टीप्लाई करने की ताकत रखती है। तीस को सौ गुन, सौ कर देती है मतलब तीस को सौ कर देती है। इसका मतलब हमारी बॉडी में जो एंट्री जो बनाई गई है ऑक्सीजन की, वो तीस परसेंट ऑक्सीजन की ही बनाई गई है। अगर हम इस तीस की जगह अगर सौ परसेंट ऑक्सीजन लगा देंगे तो वो एसिड जैसा काम करती है और हमारे लंग्स को जलाने का काम करती है हल्के हल्के। तो फिर अभी इतनी ख़राब ऑक्सीजन है तो फिर डॉक्टर देते क्यों हैं? अगर आप तीस परसेंट ऑक्सीजन से सौ परसेंट ऑक्सीजन नहीं बना पा रहे, आप कितनी बना पा रहे हैं? सत्तर, अस्सी, पिचासी बना पा रहे हैं, तो आप थक जाएंगे, बहुत ज़ोर ज़ोर से सांस लेते थक जाएंगे। तो डॉक्टर बाहर की तीस परसेंट ऑक्सीजन को बढ़ा के पचास, साठ, सत्तर कर देते हैं। सत्तर करने से हम लोगों को सांस में तकलीफ़ नहीं आती, इसलिए बाहर से ऑक्सीजन दी जाती है। तो हर आदमी के लिए OXYGEN ZAROORI नहीं है। इस बीमारी में एक नया कंसेप्ट खुला है जिसे कहते हैं हैप्पी हाइपोक्सिया, मतलब ऑक्सीजन कम होने पे भी आदमी सुकून में और खुश रहता है। आपने कोरोना का मरीज देखा होगा, हार्ट अटैक का मरीज तड़पता है और बीमारियों का मरीज तड़पता है। कोरोना का मरीज आराम से लेटा रहता है, तड़पता नहीं है। क्यों? क्योंकि ऊपर वाले ने ये सिस्टम ऐसा बनाया कि ऑक्सीजन कम होने के बाद भी ब्रेन को ये बात पता नहीं चलती। हम लोग ऑक्सीजनों के पीछे भाग भाग के नब्बे ऑक्सीजन के नंबर से डर डर के हॉस्पिटल भाग रहे हैं। क्या हॉस्पिटल में जान बच रही है सब लोगों की? इसलिए आज सवाल ये है कि ऑक्सीजन देनी है तो किसको देनी है? ऑक्सीजन दो लोगों को देनी है। एक जिनकी वर्क ऑफ ब्रीदिंग बहुत हैवी है, ऐसा अगर आप कितनी बार करोगे कि आप थक जाओ और उसके बाद आपकी ऑक्सीजन और ड्रॉप हो जाए। दूसरा, जिनकी ऑक्सीजन बिल्कुल मेंटेन नहीं हो रही या मेडिकल पर्पसेस के लिए हॉस्पिटल में एडमिटेड शरीक मरीजों को जो वेंटिलेटर पे हैं उनको ऑक्सीजन देनी है। अगर इसके अलावा आप किसी भी मरीज को ऑक्सीजन देंगे तो वो नुकसान करेगी, नफ़ा नहीं करेगी। इससे अच्छा आप पल्स ऑक्सीमीटर से अपनी ऑक्सीजन चेक करिए। अगर आपकी ऑक्सीजन 90 से ऊपर है तो आप बिल्कुल भी मत घबराइए।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को भी डॉक्टर साहब के जो बातें हैं, ये जो प्रिकॉशंस है, जो तारीख़ें हैं, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि शुरू से ही अल्हम्दुलिल्लाह ये शुरू से ही लगे हुए हैं कि आप लोगों तक अच्छी से अच्छी बातें, अच्छी अच्छी मालूमात पहुंचाएं। तो कई लोगों ने उनको माना है और समझा है और कई लोगों को समझते भी हैं। तो आज भी इसी वक्त हम इसीलिए आए हैं कि डॉक्टर साहब से जो ना जो मालूमात है, इस वक्त जो लोग परेशान हैं, जैसा कि ऑक्सीजन से है, mask से है, वैक्सीनेशन से है, ये तमाम चीज़ें हम आप तक पहुँचाना चाहते थे। तो आप लोग भी इस वीडियो को देखिए और शेयर करिए ताकि जो लोग परेशान हैं, अभी डॉक्टर डॉक्टर साहब जो बताए हैं ये बातें वहाँ तक पहुँचाइए, ताकि हो सकता है आपके एक शेयर करने से उन लोगों की जो परेशानी है दूर हो सकती है। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी डॉक्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत अच्छी मालूमात आपने दी। फिर हम आपको डॉक्टर साहब से फिर मुलाकात करेंगे, फिर कुछ ऐसे सवालात है तो हम बराबर आपके डॉक्टर साहब से आपसे बात कराएंगे। तो इंशाअल्लाह फिर अगली बार आपसे मुलाकात होगी। कैमरामैन फारूक के साथ मैं ज़फ़र खान, मुझे दीजिए इजाज़त। ZED NOW TV देखते रहिए आपका अपना मनपसंद चैनल। यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें, फेसबुक पर फॉलो करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। अब मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए आपका अपना चैनल ZED NOW TV, यही सच है।